हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। आज का ये जो वीडियो होने वाला है उसमें हम लोग M K S कॉलेज जो Chandauna है आपका दरभंगा, जिसका मेन ये है, तो उसमें सेमेस्टर टू 2023 से लेकर 27 तक का एडमिशन, जैसा कि हमने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि स्टार्ट है, बट उसमें एक प्रॉब्लम आ रही थी कॉलेज अप्रूव फॉर्म को, स्टूडेंट्स को, बहुत सारे स्टूडेंट्स को इससे प्रॉब्लम आ रही थी कॉलेज अप्रूव फॉर्म में लिखना क्या है, ठीक है। तो ये सारी बातों को हम यहाँ स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि कॉलेज अप्रूव फॉर्म में लिखना क्या है, ठीक है। जैसे आप लोग एप्लीकेशन लिखते हो वैसे ही नॉर्मली एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है। और उसको कॉलेज अप्रूव से बस एडमिशन है, एडमिशन किसी भी तरीके से करो, उसमें कुछ भी पत्र संलग्न कर दो, ठीक है, एप्लीकेशन लिखकर। तो चलिए हम एप्लीकेशन को पहले फर्स्ट समझाते हैं। देखिए, जैसे पहले ऑनलाइन हम ऑनलाइन पोर्टल खोले हुए थे कल, तो यहाँ पे क्या है, कॉलेज अप्रूव फॉर्म है ना यहाँ पे। तो इसमें चूज़ फाइल करके जो आपको अपलोड करना था, क्या एप्लीकेशन को सादे पेज पे लिखकर या उसको कॉलेज से मुहर करवा कर आपको इस पे अपलोड करना था, ठीक है। तो एप्लीकेशन किस तरीके से लिखेंगे वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए सीधा चलते हैं एप्लीकेशन, ठीक है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हमको लिखना कैसे है पत्र, एप्लीकेशन लिखना कैसे है, ठीक है। हमको एप्लीकेशन कॉलेज अप्रूव फॉर्म का इस तरीके से लिखना है कैसे, जैसे नॉर्मली हर किसी भी एप्लीकेशन को लिखने से पहले क्या कार्यक्रम किया जाता है, क्या सिस्टम है, सेवा में श्रीमान जो लिखते हैं वही लिखना है। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, यहाँ तक लिख दीजिएगा प्रधानाचार्य महोदय। उसके बाद M.K.S कॉलेज, ठीक है, M K S college, M K S college Chandauna Trimuhan जो कहे दरभंगा ब्रैकेट में लिख दीजिएगा। फिर उसके बाद आता है हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट बोले तो विषय, विषय में हमको लिखना है सेकेंड सेमेस्टर में हमको एडमिशन, यहाँ पे जो है फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें मतलब आ, सीधा शॉर्ट में बता दिए आप, सेकेंड सेमेस्टर में नामांकन कराने के संबंध में, ओके। जो भी आपको यहाँ मन हो लिखने का, महाशय लिखिए, महोदय लिखिए, जो लिखिए आप, उससे बस निवेदन करना है आपको, ठीक है। तो बस निवेदन करना है तो आप महाशय लिखिए, सर लिखिए, जो लिखना है वो लिखिए। निवेदन, सभी निवेदन है कि, या निवेदन पूर्वक कहना है कि मैं बीकॉम सेमेस्टर फर्स्ट कक्षा का छात्र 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 हूँ या छात्रा हूँ। जो गर्ल्स होंगे छात्रा लिखेंगे, जो बॉयज़ होंगे छात्र लिखेंगे। मतलब बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर कक्षा लिखिए या छोड़ दीजिए, बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर का छात्र हूँ, यहाँ पे का जुड़िए, का छात्र या छात्रा हूँ। फिर उसके बाद लिखना है आगे की पढ़ाई हेतु या आगे की पढ़ाई के लिए सेकेंड सेमेस्टर में नामांकन लेना चाहता हूँ या चाहती हूँ। गर्ल्स चाहती हूँ और बॉयज़ चाहता हूँ वो लिखेंगे, वो तो समझ सकते हैं नॉर्मल बात, ठीक है। उसके बाद पॉइंट ऑफ यहाँ व्यू करेंगे कि हमारा यहाँ क्या लिखना है, ठीक है।
यहाँ पे हमको लिखना है मैं कॉलेज में रेगुलर, यहाँ पे रेगुलर लिखेंगे या पचहत्तर परसेंट उपस्थिति, मतलब पचहत्तर परसेंट मेरी उपस्थिति रहेगी या उपस्थित रहूँगा। मैं कॉलेज में रेगुलर या पचहत्तर परसेंट उपस्थित रहूँगा, ठीक है, ऐसे लिखना है। एवं वर्ग में क्लास में उपस्थित मतलब प्रेजेंट उपस्थिति नहीं होने पर मेरा एडमिशन या नामांकन रद्द किया जा सकेगा या जाए, ठीक है, मेरा नामांकन रद्द किया जाए। देखिए कैसे लिखना है, यहाँ पॉइंट ऑफ व्यू देखिए, मैं कॉलेज में रेगुलर या पचहत्तर परसेंट उपस्थित रहूँगा एवं वर्ग में पचहत्तर परसेंट से कम रहने पर या प्रेजेंट नहीं रहने, उपस्थित नहीं रहने पर मेरा एडमिशन नामांकन रद्द किया जा सकेगा। ओके, उसके बाद हमारा सीधे आना है फोकस करने के लिए। अतः आपसे निवेदन है कि अब यहाँ पे क्या करना है, आपको पैर हाथ जोड़ना है, ठीक है। अतः आपसे निवेदन है कि मेरे दस्तावेज जो कि इस आवेदन एप्लीकेशन के साथ संलग्न है, कृपया मेरे दस्तावेज की जांच कर मेरे नामांकन की प्रक्रिया को पूर्ण की जाए। बस आपको एडमिशन के लिए इतना कार्यक्रम कर देना है, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। इतना लिख दीजिएगा और उसमें कॉलेज अप्रूव फॉर्म में अपलोड करना है, ठीक है। अतः आपसे निवेदन है कि मेरे दस्तावेज, दस्तावेज मतलब डॉक्यूमेंट जो कि इस आवेदन जो आप फॉर्म भर रहे हैं एप्लीकेशन के साथ संलग्न है, अटैच है, कृपया मेरे दस्तावेज की जांच कर मेरे नामांकन की प्रक्रिया को पूरी की जाए। ओके, उसके बाद आपको जो लिखना है यहाँ पे आज्ञाकारी छात्र हो या नहीं भी हो आज्ञाकारी छात्र, प्रार्थी जो लिखना हो, नाम यहाँ पे जो भी हो फलाना, फिर रोल नंबर लिखना है आपको, यूनिवर्सिटी रोल नंबर, और फिर उसके बाद मोबाइल डालिएगा यहाँ पे जो आपका रजिस्टर होगा एप्लीकेशन पे, फिर पता डाल दीजिएगा, हो गया। और इतना सब कुछ करने के बाद जो आपका एप्लीकेशन होता है, कॉलेज अप्रूव फॉर्म होता है, वो आपका यहाँ डन होगा, ठीक है। और एडमिशन अच्छे तरीके से होगा। अब बस उसको अटैच करके उसमें फ़ाइल को अपलोड करिए, मोहर लगवा के कॉलेज से, कॉलेज जाना होगा सबको, ठीक है। तो इतनी सारी जानकारी थी जो आपको बता देना बहुत ही ज़रूरी था, ठीक है। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा, एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि यहाँ सेमेस्टर से सारे रिलेटेड जो हमारे होते हैं LNMU university जितने भी अपडेट होते हैं, या और भी यूनिवर्सिटी पटना हुए, पूर्णिया हुए, मुंगेर हुए, मगध हुए, भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी हुए, भागलपुर यूनिवर्सिटी, जितने भी कॉलेजेस आते हैं कॉन्स्टिट्यूट, सारे के इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो आप लोग मेरे चैनल से जुड़े रहें, ठीक है।